नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो की हर एक बात बहुत ही कीमती है, बहुत ही मूल्यवान है। आज के वीडियो में जो जो मैं आपको बात बताऊंगा वह सब बातें आज से 50-55 साल पहले की बातें हैं, जो कि इस वीडियो में मैं आपको वह पुराने तरीके बताऊंगा आपके चेहरे से जुड़े हुए, आपके होठों से जुड़े हुए, आपके बालों से जुड़े हुए, जो कि किसी भी चीज़ में ना तो कोई केमिकल यूज़ है और ना ही कुछ बाजारी कोई चीज़, केवल और केवल प्राकृतिक तरीके की चीज़ें हैं जो कि आपके चेहरे, बालों और होठों के लिए एक अमृत के समान है। मैं आपको बस यही बोलूँगा कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तभी आप कमेंट करना और लाइक करना, वरना मत करना, क्योंकि आज के वीडियो में मैंने एक एक बात को बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाने की मैं कोशिश करूंगा और जो भी मैं आपको तरीके बताऊंगा वो हंड्रेड परसेंट एकदम से आपके चेहरे के लिए, होठों के लिए, बालों के लिए काम करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड, इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ही मेहनत लगी, बहुत दिनों से मैं मेहनत कर रहा हूँ इन बातों को अपने माइंड में बिठाने की कि मैं ये सब बातें बिठा के आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा। सो फ्रेंड, आज बस मैं आपसे यही बोलूँगा कि मुझे कम से कम इस वीडियो में दो हज़ार लाइक चाहिए। ठीक है फ्रेंड, चलिए अब मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा आपके बालों के लिए। ठीक है फ्रेंड, फ्रेंड आज से पचास पचपन साल पहले ना तो इतने ज़्यादा शैम्पू थे, ना ही साबुन थी जो कि हम बालों पे लगाते थे, और ना ही तरह तरह के ऑयल थे। हमारे बाल समय के पहले सफ़ेद क्यों होने लगे हैं? इनका कारण यही है कि हम केमिकल से बने हुए शैम्पू, साबुन और कंडीशनर और ऑयल यूज़ करते हैं। किसी ऑयल में अगर खुशबू नहीं है तो हम उसको ख़राब समझते हैं कि ये ऑयल बालों के लिए अच्छा नहीं है, या फिर कोई तेल सस्ता है तो उसको नहीं अपने बालों पे लगाते, समझते हैं कि ये तेल ख़राब है। तरह तरह के तेल लगाते हैं हम अपने बालों के लिए, इसलिए बाल कमज़ोर होते हैं, समय के पहले सफ़ेद होने लगते हैं, झड़ने लगते हैं। तो फ्रेंड क्या करते थे पहले के लोग अपने बालों के लिए, अब मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड वो हफ्ते में एक दिन जब अपने बालों में ज़्यादा ही मैल जमा हो जाता है तब वो यह काम करते थे। हफ्ते में एक दिन वो ढाई सौ ग्राम के लगभग छाछ लेते थे और उसमें दस ग्राम के लगभग गुड़ मिलाते थे। एक छोटा सा टुकड़ा दस ग्राम के लगभग उसमें पीस कर मिला लेते थे। फिर उसमें एक नींबू को काटते थे, आधा नींबू का रस पूरा उसमें मिला देते थे।
फिर अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अपने बालों में लगाते थे। और यह सब काम वो नहाते टाइम करते थे। नहाते टाइम वो यह सब मिक्स करके अपने बालों में लगाते थे और थोड़ी सी मालिश करते थे पाँच मिनट के लगभग, और फिर उसी पानी से, जिस पानी से वो नहाते थे उसी पानी से वो अपने बाल धो देते थे, जिस कारण से उनके बालों में जितनी भी गंदगी होती थी वह जड़ से साफ़ हो जाती थी। ऐसा वो हफ्ते में एक दिन करते थे, डेली नहीं करते थे फ्रेंड। जो हम डेली साबुन शैम्पू यूज़ करते हैं ना, वो डेली नहीं करते थे। डेली करने से भी बाल कमज़ोर हो जाते हैं, इस बात को ध्यान से सुनना। डेली यदि आप बालों में शैम्पू करेंगे आपके बाल कमज़ोर होंगे, ठीक है फ्रेंड। तो वो हफ्ते में एक दिन करते थे। और पता है वो बालों में ऑयल कौन सा लगाते थे? वो खुद घर पे ही ऑयल बनाते थे, किसी और चीज़ का नहीं, सरसों का, क्योंकि उस टाइम पे खेतों में सरसों बहुत ज़्यादा उगते थे। तो घर पर ही उन सरसों का वो ऑयल निकालते थे और उसी ऑयल को अपने बालों में लगाते थे। केवल सरसों का ही तेल लगाते थे। ऐसा नहीं था कि आज यह तेल लगा लिया, कल किसी और का लगा लिया, परसों किसी और का, नहीं, हमेशा वो सरसों का तेल ही लगाते थे, जिससे के कारण उनके बाल हमेशा काले चमकदार बने रहते थे। तो फ्रेंड आज भी हमारे हमारे खेतों में सरसों होती है, तो सरसों का तेल ही अपने बालों पर यूज़ करना सबसे बेस्ट है। यदि कोई बोले किसी और का ले लो तो बिल्कुल भी अब आप ये मत सोचना कि नहीं किसी और कंपनी का ले लो या किसी, बस सरसों का तेल ही अब आपके लिए अपने बालों में यूज़ करना चाहिए, जो कि सबसे बेस्ट है। इस कारण से आपके बाल चमकदार रहेंगे और सुंदर रहेंगे। और हफ्ते में आपको, मैंने आपको बता दिया किस चीज़ से आपको अपने बाल धोने चाहिए, ठीक है फ्रेंड। चलिए फ्रेंड अब मैं आपको बताने वाला हूँ आपके होठों के लिए, आपके होठों को प्राकृतिक रूप से कैसे गुलाबी किया जाए, ठीक है फ्रेंड। पहले व्यक्ति क्या करते थे नहाते टाइम फ्रेंड, वो नहाते टाइम क्या करते थे कि डेली साबुन यूज़ नहीं करते थे। जैसे हम डेली साबुन यूज़ करते हैं, वो साबुन की जगह एक कटोरी लेते थे, उसमें दो चार चम्मच मिल्क डालते थे, दूध डालते थे और एक चम्मच उसमें बेसन डाल देते थे, बस, और कुछ भी नहीं करते। उसको गीला करके अपने पूरे शरीर पर, अपने फेस पर लगाते थे। फिर उसके बाद ऊपर से पानी डाल के रगड़ रगड़ के साफ कर लेते। हम साबुन डेली लगाते हैं, लेकिन वो डेली नहीं लगाते थे, बेसन के लिए एक दिन छोड़कर लगाते थे। इस कारण से वह उनके पूरी बॉडी का मैल निकल जाता था। और फिर वो अपने शरीर पर मालिश करते थे, किसी ऑयल की या किसी क्रीम की नहीं, घी की मालिश करते थे। उस वक्त, उस समय घी उनके पास बहुत होता था, इसलिए वो अपनी पूरी बॉडी में घी लगाते थे। और अपनी नाभि में, नाभि में भी वो घी डाला करते थे, जिसके कारण से उनके होंठ हमेशा गुलाबी रहते हैं। तो अब आप ये सोच रहे हैं नाभि में घी लगाने से क्या फ़ायदा होता है? बिल्कुल होता है फ़ायदा। कभी भी आपके होंठ फट नहीं सकते, आपके होंठ कभी भी रूखे रूखे नहीं हो सकते, आपके होंठों पे हमेशा गुलाबी एक चमक रहेगी। आपको लिपस्टिक लगाने की और भी कुछ लगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी या बाज़ार से जो कुछ भी है आप अपने होंठों के लिए एकदम गुलाबी कर लेते हैं, ऐसा कुछ भी करने की आपको ज़रूरत नहीं है। यदि आप घी एक दो बूंद अपनी नाभि में डालते हैं तो, चाहे फिर आप लड़का हो या फिर लड़की हो, तो हमेशा यह बात का ध्यान रखें कि यदि आपको अपने होंठों में किसी भी तरह की कोई परेशानी आ रही है तो घी डालना स्टार्ट कर दें, ठीक है फ्रेंड। और यदि आपके होंठों का कलर काला हो चुका है सिगरेट पीने से, ज़्यादा कॉफ़ी चाय पीने से या किसी भी कारण से, तो फिर आपको क्या करना है, दो बूंद शहद लीजिए, आधी चम्मच उसमें दूध डाल दीजिए और एक दो बूंद, एक दो बूंद सिर्फ आपको उसमें नींबू के रस की डालनी है। और फिर आपको अपने होंठों पर छोटी सी उंगली से मालिश करते हुए कम से कम दो मिनट या तीन मिनट मालिश करते हुए सो जाइए और सुबह उसको साफ कर लीजिए। दो चार दिन करेंगे, अपने आप अपने होंठों का कलर गुलाबी दिखाई देने लगेगा। आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है किसी भी तरह की कुछ भी चीज़ अपने होंठों पे लगाने के लिए कि आपके होंठ फटे नहीं, गुलाबी ना हो, ठीक है फ्रेंड। तो फिर मैंने आपको बता दिया कि आपको होंठों के लिए क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड अब मैं लास्ट में आपको बताने वाला हूँ आपके चेहरे के लिए, चेहरे के लिए क्या करना चाहिए। कहते हैं उस टाइम पे पुरुष तो अपने चेहरे पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे, लेकिन महिलाएँ अपने चेहरे पर ज़्यादा ध्यान देती थीं, अपने चेहरे को ज़्यादा खूबसूरत बनाए रखती थीं, ज़्यादा सजती संवरती थीं। ऐसा नहीं कि आज की महिलाएँ मेकअप कर ली तो समझ लो हो गया, वो मेकअप तो बिल्कुल उस टाइम पे कुछ होता ही नहीं था, ऐसा कुछ क्रीमें वगैरह नहीं चलती थी। तो वो किन चीज़ों से अपने चेहरे को सुंदर बनाए रखती थी वो भी अब ध्यान से सुन लीजिए। वह हमेशा मसूर दाल का आटा पिसा हुआ रखा रह, रहता था उनके पास, और बेसन तो उनके पास हमेशा ही रहता था, चने का बेसन तो उनके पास हमेशा ही रहता था। तो वो चेहरे का, अपने चेहरे का वो उपटन करती थी। उपटन कैसे करती थी? एक छोटी सी कटोरी में एक चम्मच बेसन निकाल लिया चने का और एक चम्मच उसमें मसूर की दाल के आटे का निकाल लिया, ठीक है, और उसमें एक चम्मच मिल्क डाल देती थी, दूध डाल देती थी, और घी पर्याप्त था उस टाइम पे, तो घी भी करीब उसमें आधी चम्मच के समथिंग उसमें घी मिला देती थी। तो इसको मिक्स करके वो इसको मिक्स करके वो अपने पूरे चेहरे पर एक उपटन टाइप का करती थी, हल्का हल्का सा पूरे फेस पर वो मालिश करती थी। उनका चेहरा कभी भी, ये समझ लीजिए उस टाइम पे तो पिंपल होते ही नहीं थे कि पिंपल होते क्या चीज़ है, कभी भी उनके चेहरे पर पिंपल नहीं होते थे, क्योंकि वो साबुन या फिर क्रीमें यूज़ नहीं करती थी। इस कारण से उनका चेहरा क्लीन, बिल्कुल साफ सुंदर रहता था। ध्यान से सुन लेना, जितना साबुन शैम्पू क्रीम आप अपने चेहरे पर यूज़ करेंगे उतने ही आपके चेहरे पर पिंपल होंगे, सब कुछ बिल्कुल भी छोड़ दीजिए आप केमिकल से बनी हुई चीज़, ठीक है फ्रेंड। तो उसका वो उपटन करती थी, अपने चेहरे पर लगा लिया, पंद्रह मिनट बीस मिनट के बाद वो उसी ठंडे पानी से, नॉर्मल पानी से वो अपना फेस धो लेती थी। इस कारण से उनका फेस इतना सुंदर दिखाई देता था, इतना प्यारा, इतना खूबसूरत, प्राकृतिक रूप से बहुत ही अच्छी सुंदरता उनके चेहरे पर झलकती थी। अपने आप उनके चेहरे पर एक चमक बनी रहती थी। और फिर फिर वो क्या करती थी, रात के टाइम, डेली नहीं कभी-कभी वो घी की मालिश करती थी हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे फेस पर। घी की हल्के हल्के से अपने हाथ में थोड़ा सा घी लिया और हल्के हल्के हाथों से मालिश करती थी। इस कारण से उनका चेहरा हमेशा जवान बना रहता था। उम्र की तो वो साठ पैंसठ की थी, लेकिन उनका चेहरा देखकर कोई नहीं कह सकता था कि इनकी उम्र इतनी है, क्योंकि वो अपने चेहरे की इस तरीके से देखरेख करती थी, जिस कारण से उनका चेहरा हमेशा टाइट रहता था, जवान रहता था, सुंदर रहता था। तो फ्रेंड, मैंने आपको इस वीडियो में बालों से जुड़ी हुई, होठों से जुड़ी हुई और आपके चेहरे से जुड़ी हुई वो सारी सब बातें बताई हैं जो कि आज से पचास पचपन साल पहले देश की महिलाएं या पुरुष किया करते थे। तो फ्रेंड, यदि अब आपको लगा है कि हाँ यार वीडियो में दम है, वीडियो की रेमेडी बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है, तो यार अब कमेंट में ज़रूर ही बता देना, thank you लिख देना, जो भी आपको अच्छा लगे कि वीडियो कैसा लगा। तो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।